हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 5 है। तो आइए इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। आप बस वीडियो को अंत तक और ध्यान से देखिए, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमसे बोला गया है a rhombus shaped field has green grass for 18 cows to graze if each side of the rhombus is 30 metre and the longer diagonal is 48 metre, how much area of grass field will each cow be getting. इसमें कहा गया है कि 18 काउ हैं एक rhombus जैसे खेत में चर रही हैं, जिसका की साइड 30 मीटर है और डायगोनल, अ, 48 मीटर है। डायगोनल बड़ा वाला डायगोनल दिया गया है। तो हमें बताना है कि एक काउ कितना एरिया ग्रास को चरेगी, है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें एक rhombus बनाना पड़ेगा। rhombus क्या होता है, देखो rhombus एक टाइप का पैरेललोग्राम होता है जिसकी सभी साइडें बराबर होती हैं। ऐसा हमारा कुछ rhombus होता है, ठीक है। इसकी हर एक साइड 30 मीटर दिया गया है क्वेश्चन में, और जो बड़ी डायगोनल है वो दिया गया है 48 मीटर। अब ध्यान देना, ये वाला भी एक डायगोनल है जो छोटा डायगोनल है, इसलिए इसमें बोला गया कि जो लॉन्गेस्ट डायगोनल है वो 48 मीटर है। तो साइड तो हमें पता है कि 30 30 है और डायगोनल 48 है। तो इस प्रकार से जब यहाँ से हम इसको कट करेंगे तो हमें मिलेगा एक ट्रायंगल। क्या मिलेगा? हमें मिलेगा एक ट्रायंगल जो कि 30 मीटर, 30 मीटर और 48 मीटर की साइड का है। तो इस प्रकार से हम इस ट्रायंगल का एरिया निकाल लेंगे और उसी प्र-, उसी ट्रायंगल का सेम एरिया नीचे वाले का भी होगा, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, इस पूरे rhombus का एरिया आ जाएगा और उसको 18 से डिवाइड कर देंगे तो पता चल जाएगा कि एक काउ को कितने ग्रास, अ, फील्ड एरिया चरना है, ठीक है, कितना एरिया ग्रास का एक काउ चरेगी। चलिए फिर शुरू करते हैं यहाँ पे। अब देखो, हम ऐसा कर सकते थे यहाँ पर कि rhombus का एरिया का फार्मूला लगा सकते थे। देखिए rhombus के एरिया का फार्मूला होता है one by two D one into D two, लेकिन हमें ये दूसरी डायगोनल नहीं पता है, इसलिए ये फार्मूला वर्क नहीं करेगा। इसका सबसे पहले हम नाम दे देते हैं A B C D. So, uh, solution in triangle A B D we have, सबसे पहले हम सेमी पेरीमीटर फाइंड करेंगे। तो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है sum of sides by 2। तो साइड कौन कौन सा है, 30 प्लस 30 प्लस 48। देखिए एक साइड ये है, एक साइड ये है, एक साइड ये है, बाई 2। तो 8 प्लस 0 प्लस 0 8, 4 प्लस 3 7 प्लस 3 10 बाई 2। तो 2 5 ज़ा 10 और 2 4 ज़ा 8। तो जो सेमी पेरीमीटर आ जाएगा वो आ जाएगा 54 मीटर। कितना आ जाएगा? 54 मीटर। तो सेमी पेरीमीटर हमें पता चल गया। अब हम एरिया का फार्मूला अप्लाई करेंगे। Now Using heron's formula. अब हियरांस फार्मूला क्या होता है एरिया का, देखो A is equal to square root S, S minus A, S minus B, S minus C. अब हम क्या करेंगे, इनमें वैल्यूज पुट करेंगे। तो देखो यहाँ पर एस की वैल्यू है हमारे पास 54, कितना वैल्यू है 54 है। ये हो जाएगा 54 माइनस 30 into 54 minus 30 into 54 minus 48, 54 minus 48। फिर क्या होगा, अब सब्ट्रैक्शन करेंगे, तो जब सब्ट्रैक्शन करेंगे तब क्या मिलेगा, देखो 54 माइनस 30 करेंगे तो हमें मिलेगा 24, कितना मिलेगा 24। अगेन 54 माइनस 30 करेंगे तो हमें मिलेगा 24। यहाँ पे 54 माइनस 48 करेंगे तो हमें मिलेगा 6, कितना मिलेगा 6 मिलेगा। आप एक चीज देखो, आप ना थोड़ा सा दिमाग लगाओ, 24 24 पेयर में आया हुआ है, स्क्वायर रूट निकालने में हमें पेयर को बाहर करना पड़ता है, तो 24 को ऐसे ही रखेंगे, सॉल्व नहीं करेंगे। सॉल्व किसे करेंगे मैं बताता हूँ। हम इसको फैक्टराइज कर लेंगे और इसको फैक्टराइज कर लेंगे, इनके फैक्टर्स को बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पर जब 54 का हम, अ, फैक्टराइजेशन करेंगे तो 2 से स्टार्ट करेंगे तो 27 आ जाएगा, फिर ये 3 से जाएगा और फिर 3 से जाएगा और फिर 3 से जाएगा। तो यहाँ पर 54 के प्लेस पे कितना आ जाएगा, 54 के प्लेस पर आ जाएगा 2 इंटू थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री, और ये 24 को हम ऐसे ही रखेंगे, इनको टच नहीं करेंगे। 2 के प्ले, ये जो 6 है ना, इस तो ऐसे ही दिख रहा है कि 2 3 जा 6, तो इसका क्या आ जाएगा 2 इंटू थ्री आ जाएगा, और 24 इंटू 24। तो आप ध्यान से देखना, एक पेयर इसका बन रहा है 3 का, एक पेयर यहाँ पे बन रहा है 3 का, और एक पेयर यहाँ पे बन रहा है 2 का, और एक पेयर बन रहा है आपका 24 का। इस प्रकार से अगर हम इन पेयर्स को स्क्वायर रूट के बाहर निकाल लेंगे तो हमारा आंसर आराम से हो जाएगा, हमको ज़्यादा कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा। तो फिर देखो यहाँ पर है ना, सबसे पहले हम सबसे छोटे को लिखेंगे टू इंटू टू। इसको, इस टॉपिक में मैं केवल रीअरेंज कर रहा हूँ और कुछ भी नहीं, ठीक है। इस प्रकार से देखो two into two, three into three into three into three into twenty four into twenty four. अब बड़ा ही आसान काम है, देखो एक पेयर यहाँ से बन रहा है तो इसको निकाल लो 2, एक पेयर यहाँ से बन रहा है तो इसको निकाल लो 3, एक पेयर यहाँ से बन रहा है तो इसको निकाल लो 3, और एक पेयर यहाँ से बन रहा है 24। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई करा देंगे तो कितना आ जाएगा, देखो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन को फिफ्टी फोर में मल-, अ, ट्वेंटी फोर में, एटीन को ट्वेंटी फोर में मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या मिलेगा, देखो एटीन फोर जा सेवेंटी टू सेवन कैरी, एटीन टू जा thirty six plus seven forty three, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा फोर थ्री टू, कितना आ जाएगा four three two metre square. अब ये वाला जो एरिया आया है ये तो सिर्फ एक ट्रायंगल का आया है ना, पूरे ट्रायंगल का कितना होगा, इसका एरिया और इसका एरिया हम ऐड कर देंगे तो हमारा rhombus का एरिया आ जाएगा। तो मैं इसे मिटा देता हूं, आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर सकते हो। नाउ एरिया ऑफ rhombus, तो यहाँ पर rhombus का जो एरिया होगा A is equal to area of triangle A B D plus area of triangle B C D. चूंकि दोनों का एरिया सेम होगा इसलिए ये आएगा four three two plus four three two, यानी कि टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, तो इतना मीटर स्क्वायर rhombus का एरिया आ जाएगा। अभी तो ये तो सिर्फ rhombus का एरिया आया है ना, हमें तो ये बताना है कि एक गाय कितना घास चर रही है, मतलब कितने एरिया का घास चर रही है, तो उसको हमें 18 से डिवाइड करना पड़ेगा। Now area of grass field, area of grass field for each cow, for each cow is equal to area of rhombus over number of cow, number of cow. Then area तो हमारे पास आया हुआ है आठ सौ चौसठ, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर और नंबर ऑफ काउज है 18। देखो ये 18 से कट जाएगा, एटीन फोर जा सेवेंटी टू और एटीन एट जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 48 मीटर स्क्वायर। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं दस each cow grazed an area of 48 metre square, ठीक है। Thus each cow grazed an area of 48 metre square. इस प्रकार से एक काउ जो है 48 मीटर 48 वर्ग मीटर का एरिया जो है का घास चरेगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर यही हुआ। आप इस वीडियो को राइट डाउन कर लें और कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो जरा भी पसंद आया है तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।